हेलो दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल UK Tutorial में। आज हम देखेंगे दोस्तों उरांव जनजाति से संबंधित जो भी प्रश्न होंगे उसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है, उरांव जनजाति की भाषा है। तो उरांव जनजाति की भाषा है दोस्तों कुड़ुक, जो इन लोग आम चाल आम रूप से बोलचाल की भाषा के रूप में कुड़ुक शब्द का प्रयोग करते हैं। और कुड़ुक शब्द का अगर शाब्दिक अर्थ देखें दोस्तों तो इसका शाब्दिक अर्थ होता है मनुष्य। अगला प्रश्न है दोस्तों कि उरांव जनजाति में युवागिरी को किस नाम से जाना जाता है? तो युवागिरी को यहाँ पर देखें दोस्तों तो धुमकुड़िया के नाम से जाना जाता है। और धुमकुड़िया का अगर देखें दोस्तों तो इसमें क्या किया जाता है कि जो युवक और युवतियाँ होती है उनको जनजातीय रीति रिवाज एवं परंपराओं का शिक्षण दिया जाता है। और यह मुख्य रूप से 10 से 11 वर्ष की उम्र में प्रवेश दिया जाता है धुमकुड़िया में। और यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो ये तीन साल में एक ही बार प्रवेश दिया जाता है। और कब दिया जाता है दोस्तों ये भी प्रश्न पूछेगा तो सरहुल के समय दिया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड के किस क्षेत्र में उरांव जनजाति का सर्वाधिक संकेंद्रण पाया जाता है? तो यहाँ पर देखिए दोस्तों उरांव जनजाति का संकेंद्रण छोटा नागपुर पट, जो पठार है दोस्तों इस क्षेत्र में पाया जाता है। अगर इनका मूल निवास स्थान अगर उरांव का अगर देखा जाए दोस्तों तो दक्कन वाला जो क्षेत्र है वो इनका मूल निवास स्थान है, लेकिन झारखंड में इसका संकेंद्रण अगर देखेंगे तो छोटा नागपुर पठार में है। वहीं अगर पूछा जाए दोस्तों कि संथालों का कौन सा क्षेत्र है तो संथाल परगना जो इनके नाम से ही रखा गया है, जो उत्तरी पूर्वी जो झारखंड है वो इलाका में। अगला प्रश्न है दोस्तों कि ऐतिहासिक रूप से उरांव जनजाति का मूल निवास स्थान कहाँ माना जाता है? तो ऐतिहासिक रूप से इसका मूल निवास स्थान दक्कन को माना जाता है। इसका आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, जो दक्कन का इलाका है दोस्तों जो महाराष्ट्र में आता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्न में से किस जनजाति के लिए कुड़ुक शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो उरांव जनजाति के लिए कुड़ुक शब्द का प्रयोग किया जाता है। इसका आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, कुड़ुक शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो कुड़ुक शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है दोस्तों मनुष्य होता है। इसका आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न, उरांव जनजाति में कितने गोत्र पाए जाते हैं?
तो उरांव जनजाति में अगर देखें दोस्तों तो चौदह गोत्र पाए जाते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा उरांव जनजाति में चौदह। अगर वहीं संथाल में पूछेगा दोस्तों तो आप याद रखिएगा संथाल में बारह गोत्र पाए जाते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों कि निम्न में से कौन सा कथन उरांव जनजाति के संबंध में सत्य है? यहाँ पर चार कथन दिए हैं, उसमें से कौन सा कथन सत्य है उसको चुनना है। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों कि इन जनजाति में समगोत्री विवाह निषेध है। तो बिल्कुल सत्य है कि यहाँ पर कोई भी जनजाति में, ज़्यादातर जनजातियों में देखिएगा दोस्तों तो वहाँ समगोत्री विवाह बिल्कुल वर्जित है। मतलब दोनों एक ही गोत्र के विवाह में वहाँ पर नहीं होता है, जिसका भी शादी होगा अलग अलग गोत्र में होगा। इसके बाद देखें अगला पॉइंट दोस्तों, इस जनजाति में गोदना प्रथा का विशेष महत्व है। तो जो टैटू होता है दोस्तों, गोदना होती है, ये इन लोग का एक प्रचलन में है। तो यहाँ पर देखें तो ये बात यहाँ सही हो जाती है। अगला है कि इस जनजाति में पुरुषों की तुलना में महिलाओं में गोदना को अधिक महत्व दिया जाता है, तो ये भी यहाँ पर सही है। तो इसका आंसर यहाँ पर देखें तो डी सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी कथन यहाँ पर सत्य हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, उरांव जनजाति में निम्न में से कौन सा विवाह सर्वाधिक प्रचलित है? तो उरांव जनजाति में सर्वाधिक विवाह जो है दोस्तों आयोजित विवाह प्रचलित है। तो इसका आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों का आयोजित विवाह का विशेषता क्या है? जो आयोजित विवाह होता है दोस्तों, इसकी क्या विशेषता है? तो इस पक्ष में क्या होता है दोस्तों कि इसमें वर पक्ष को जो होता है वधु मूल्य देना पड़ता है। जैसे कि और जो जातियां होती है दोस्तों, चाहे बेसव जाति हो, ब्राह्मण जाति हो, सब में शादियां जो होती है तो क्या होता है कि वर को दहेज दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर देखें तो महिलाओं को दहेज दिया जाता है, यानी वधु को दिया जाता है। तो जस्ट अपोजिट होता है जनजातियों में, ये ज़्यादातर जनजातियों में इसी प्रकार की शादियाँ होती है। तो उरांव जनजाति में इसको आयोजित ब्याह कहा जाता है। और इसमें क्या होता है दोस्तों कि वधु मूल्य देना पड़ता है, यानी कि दहेज कौन देगा तो पुरुषों के द्वारा दिया जाएगा, वर वधु वर के द्वारा दिया जाएगा वधु को। अगला प्रश्न है दोस्तों कि उरांव जनजाति में सेवा विवाह का क्या विशेषता है? तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तो वर द्वारा विवाह से पूर्व वधु के घर में रहकर उसके परिवार की सेवा करनी पड़ती है। ये हो जाएगा यहाँ पर भी इसका आंसर राइट हो जाएगा दोस्तों कि सेवा विवाह में क्या होता है दोस्तों कि कोई लड़का जो है कोई लड़की को पसंद करता है तो उस लड़की के घर में जा करके उसको पिता और माता को खुश करने के लिए लड़की के घर में रह करके उसके माता पिता की सेवा करता है, उसके घर काम करता है, उसे खुश होते हैं, उसके बाद उसको शादी कर दिया जाता है। वही सेवा विवाह है, यानी कि शादी से पहले लड़का लड़की के घर में जा करके उसके माता पिता को सेवा करता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों कि उरांव जनजाति की सामाजिक व्यवस्था का उनके नामकरण से मिलान करें। एक साइड दिया हुआ दोस्तों सामाजिक व्यवस्था और दूसरे साइड उसका नामकरण दिया हुआ है, ये दोनों को मैच करना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तो युवागिरी तो युवागिरी के जो होता है दोस्तों क्या बोला जाता है, तो धुमकुरिया बोला जाता है, इसका चार हो जाएगा आंसर। और इसके बाद देखिए दोस्तों नाच का मैदान, नाच का मैदान को कहा जाता है उरांव जनजाति में अखाड़ा कहा जाता है। और ग्राम पंचायत को क्या कहा जाता है दोस्तों, तो पंचायत को तो पंचोरा कहा जाता है और ग्राम प्रधान को कहा जाएगा महतो। तो यहाँ पर देखें तो पहला के चौथा हो जाएगा, तीसरा के दूसरा के तीसरा और तीसरा के दूसरा और पहला के मैंने चौथा के पहला। तो यहाँ पर देखो तो बीस सटीक हो रहा है दोस्तों कि युवागिरी को धुमकुरिया, नाच के मैदान को अखाड़ा और ग्राम प्रधान को क्या कहा जाता है तो महतो और पंचायत को पंचोरा कहा जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों कि उरांव जनजाति में त्यौहार के समय पुरुषों के द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर उसको कहा जाता है दोस्तों क्रिया। जो क्रिया होता है दोस्तों वो पुरुषों के द्वारा पहना जाता है। ये कब पहना जाता है दोस्तों, तो ये कोई भी त्यौहार वगैरह होती है उस समय पहना जाता है। और महिलाओं के द्वारा जो पहना जाता है उसको कनरिया कहते हैं। तो यहाँ पर महिला के द्वारा पहना जाता है उसको खनरिया और पुरुषों के द्वारा पहना जाता है उसको क्रिया कहते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, उरांव जनजाति में त्यौहार के समय महिलाओं के द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र को क्या कहा जाता है? तो उस समय महिलाओं को पहने जाने वाले वस्त्र को कनरिया कहा जाता है। तो इसका आंसर यहाँ पर ये हो जाएगा दोस्तों कि खनरिया आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न, उरांव जनजाति के संबंध में निम्न का मिलान करें। एक साइड हो गया माह या मौसम और दूसरे साइड हो गया गतिविधि। तो बैसाख माह में क्या होता है दोस्तों, तो यहाँ बैसाख माह का आपका हो जाएगा आपको सुसेंद्रा। फा, फाल्गुन माह को क्या कहते हैं दोस्तों, महीना जो फागुन होता है मौसम, उसको गतिविधि कौन सा होता है, फागु सेंद्रा। और वर्षा ऋतु को क्या बोलते हैं दोस्तों, जेठ शिकार। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तो एक का एक, दो का दो और तीन का तीन मैच हो रहा है। तो इसका आंसर यहाँ पर ए राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि उरांव जनजाति के नाम के, एक बार फिर से रिपीट कर रहे हैं दोस्तों, उरांव जनजाति के नाच के मैदान को क्या कहा जाता है? तभी तुरंत बताया था दोस्तों कि नाच के मैदान को यहाँ पर अखाड़ा कहा जाएगा। तो इसका आंसर यहाँ पर सी सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों कि उरांव जनजाति के वर्ष का प्रारंभ कब होता है? जैसे अंग्रेजी वर्ष का प्रारंभ जनवरी से होता है दोस्तों, और बाकी जो हिंदू वर्ष का प्रारंभ होता है हम लोग जो होली बीतने के बाद से करते हैं। तो इसी प्रकार उरांव जनजाति में वर्ष का प्रारंभ कब से होता है? तो धान की फसल के कटाई के बाद होता है। तो इसका आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा दोस्तों कि उरांव जनजाति में जो नए वर्ष के प्रारंभ होता है धान की फसल के कटाई के बाद। अगला प्रश्न दोस्तों, झारखंड में किस जनजाति का सर्वाधिक विकास हुआ है? तो झारखंड में देखें तो उरांव जनजाति का सर्वाधिक विकास हुआ है दोस्तों। जितने भी जनजातियां हैं, संथाल हो गए, हो हो गए, मुंडा हो गए, तो इन सभी में अगर देखें तो सबसे ज़्यादा विकास किस में हुआ? तो उरांव जनजाति में हुआ है। अगला प्रश्न दोस्तों कि उरांव जनजाति के संबंध में निम्न में से कौन से कथन असत्य है, यानी कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पर देखें दोस्तों, यह जनजाति स्थायी कृषक बन गई है। तो यहाँ पर देखें दोस्तों तो ये कथन क्या हो जाता है, यानी कि गलत है। इस जनजाति का प्रमुख भोजन चावल तथा जंगली पक्षी है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तो ये भी कृषक होग बन गई है, ये भी सही हो जा रहा है। यहाँ पर यह जंग जन जनजाति बंदर की मांस नहीं खाती है, तो ये भी सही। तो यहाँ पर गलत कथन तो हमको कोई दिखाई नहीं दे रहा है दोस्तों, क्योंकि यह जनजाति स्थायी कृषक बन गए, पहले घुमंतु जीवन जीते थे, तो यहाँ पर ये बिल्कुल सही है। यह जनजाति प्रमुख भोजन जो है चावल है और जंगली पक्षी, ये भी सही है। यह जनजाति बंदर की मांस नहीं खाते, ये भी सही है। तो उपरोक्त देखें तो कथन सभी कथन सत्य हैं, यानी कि गलत कोई भी कथन यहाँ पर नहीं है। अगला प्रश्न दोस्तों कि निम्न में से कौन सा उरांव जनजाति का प्रमुख देवता है? तो उरांव जनजाति का प्रमुख देवता है दोस्तों धर्मेश जो है वो प्रमुख देवता है, तो यहाँ पर इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि उरांव जनजाति के देवता धर्मेश की तुलना निम्न में से किस से की जाती है? तो यहाँ पर उसकी तुलना जो होती है दोस्तों सूर्य से किया जाता है धर्मेश की तुलना, तो यहाँ पर इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि उरांव जनजाति के निम्न देव, देवी देवताओं के संबंध में मिलान करें। एक साइड हो गए देवता का नाम, दूसरे साइड हो गए आपका तथ्य यानी उसके देवी का नाम। तो चलिए हम लोग मिलान करते हैं दोस्तों।
तो यहाँ पर देखें दोस्तों तो मारंग बुरु है, तो मारंग बुरु किसको कहा जाता है? तो पहाड़ के देवता को मारंग बुरु कहा जाएगा। इसके बाद अगर देखें दोस्तों तो ठाकुर देव किसे कहा जाता है? तो ठाकुर देव कहा जाता है दोस्तों ग्राम देवता को। और डिहवार जो होता है दोस्तों, डिहवार कहा जाता है सीमांत देवता को। इसके बाद पूर्वाजमा, पूर्वाजमा कुल देवता को कहा जाता है। तो इस तरह से अगर मैच करेंगे दोस्तों तो इसका आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा कि मारंग बुरु पहाड़ देवता, ठाकुर देव ग्राम देवता, डिहवार सीमांत देवता और पूर्वाजत्मा कुल देवता हो जाएंगे। अगला प्रश्न दोस्तों कि उरांव जनजाति के द्वारा फसल की रोपण के समय कौन सी पूजा की जाती है? तो उस समय देखो दोस्तों भेलवा पूजा की जाती है, तो इसका आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। जब भी लोग फसल को रोपते हैं उस समय इन लोग भेलवा पूजा करते हैं। इसे क्या होता है दोस्तों कि जो गांव के कल्याण के लिए वर्ष में एक बार इन्होंने गोरिया पूजा का भी आयोजन करते हैं। फसल पूजा किस लिए कर, फसल पूजा के समय भेलवा पूजा और गांव के कल्याण के लिए एक बार गोरिया पूजा करते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान में रखिएगा, गोरिया पूजा और भेलवा पूजा। अगला प्रश्न दोस्तों कि उरांव जनजाति के द्वारा गांव के कल्याण हेतु वर्ष में एक बार कौन सी पूजा की जाती है? तो वर्ष में एक बार जो दोस्तों होता है उसको कल गोरिया पूजा बोलते हैं, जो गांव के कल्याण के लिए होता है। और फसलों के कल्याण के लिए बोलना चाहिए पूजा जो होगा वो भेलवा पूजा होगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि उरांव जनजाति में गांव के धार्मिक प्रधान को क्या कहा जाता है? तो गांव के धार्मिक प्रधान को दोस्तों पाहन कहा जाता है, इसका हो जाएगा यहाँ पर बी। अगला प्रश्न दोस्तों उरांव जनजाति के गांव के धार्मिक प्रधान का सहयोगी कौन होता है? तो जो धार्मिक प्रधान का जो सहयोगी होगा दोस्तों उसको पुजार कहा जाता है। तो इसका आंसर यहाँ पर देखें तो डी हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों उरांव जनजाति का मुख्य पूजा स्थल क्या कहलाता है? इसका जो मुख्य पूर्ण पूजा स्थल होता है दोस्तों उसको सरना कहा जाता है। तो इसका आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों उरांव जनजाति में पूर्वजों की आत्मा की निवास स्थान को क्या कहा जाता है? तो जो पूर्वजों की जो आत्मा के निवास स्थान को शासन कहा जाता है, इसका आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि उरांव जनजाति के संबंध में निम्न में से कौन से कथन असत्य है, यानी कौन से कथन गलत है उसको बताना है।
तो यहाँ पर देखें दोस्तों तो उरांव जनजाति तांत्रिक एवं जादुई विद्या में विश्वास करते हैं, यह यहाँ पर सही हो जाएगा, गलत नहीं है। उरांव जनजाति में शवों को सामान्यतः दाह संस्कार किया जाता है, ये भी सही है। उरांव जनजाति में शव को अनिवार्यतः दफनाया जाता है। तो यहाँ पर देखें दोस्तों कि ईसाई उरांव की जो है, जो ईसाई में कन्वर्ट हो गए उरांव लोग, उनको दफनाया जाता है। तो उपरोक्त यहाँ पर देखें तो सभी कथन हो जाएंगे सी, यानी कि यहाँ पर सही लग रहा है कि सभी कथन सत्य हैं, तो यहाँ पर डी इसका आंसर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों तो कि धुमकुरिया के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों धुमकुरिया के संबंध में, धुमकुरिया उरांव जनजाति का युवा गृह है, यहाँ पर यह सही हो जाएगा। इसमें केवल युवकों को जनजातीय रीति रिवाज एवं परंपराओं का प्रशिक्षण दिया जाता है, ये गलत हो जाएगा दोस्तों, युवक और युवतियों दोनों को दिया जाता है। इसके बाद देखें दोस्तों तो इसमें 10 और 11 वर्ष की आयु में प्रवेश दिया जाता है, तो ये बात यहाँ पर सही हो जाएगा। तो 1 और 3 यहाँ पर सही हो जाएगा। तो आंसर अगर देखें दोस्तों तो इसका बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि घुमकुरिया के सामान्यतः किस पर्व के समय प्रवेश किया जाता है? तो यहाँ पर इसमें प्रवेश दिया जाता है सरहुल के समय दोस्तों, और 3 वर्ष में एक बार दिया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों कि घुमकुरिया नामक संस्था में युवाओं हेतु निम्न में से किसका प्रबंध होता है? तो युवाओं हेतु प्रबंध जो होता है दोस्तों जोख एड़पा कहा जाता है। युवाओं को जो प्रबंधक होते हैं उसको जोख एड़पा कहा जाता है। तो इसका आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि घुमकुरिया नामक संस्था में युवतियों हेतु निम्न में से किसका प्रबंध होता है? और इसका प्रबंध जो होता है दोस्तों महिलाओं के लिए, युवतियों के लिए, उनको पेल एड़पा कहा जाता है। तो इसका आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि घुमकुरिया नामक संस्था में जोक एड़पा के मुखिया को क्या कहा जाता है? तो जोग एड़पा के मुखिया को कहा जाता है दोस्तों धांगर कहा जाता है। लास्ट प्रश्न है दोस्तों कि धुमकुड़िया नामक संस्था में युवाओं की देखभाल करने वाली महिला को क्या कहा जाता है? तो युवतियों की जो देखभाल करती हैं दोस्तों उसको बड़की ढांगरीन कहा जाता है। तो इसका आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। और जो लड़का के लिए देखा जाएगा उसको देखो ढांगर, और जो बड़की, अ, महिलाओं को देखेंगे मतलब लड़कियों को जो देखेंगे उसको ढांगरीन कहा जाएगा। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा याद रखिएगा दोस्तों, और जो इस जनजाति से बिलोंग करते हैं उसको ऑलरेडी सब पता होगा, और नहीं भी पता होगा दोस्तों तो उसको एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। और thank you देखने के लिए दोस्तों, और नए हैं चैनल में तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने दोस्तों को ज़रूर बताइए, शेयर जरूर कीजिए। Thank you देखने के लिए।